अधिया फ्रेंड्स मैं कुलदी भंडारी आप लोग का मेरे YouTube चैनल में स्वाइब बता है आज किस वीडियो में आप सीखेंगे कि Tally क्या है Tally में Company कैसे create क्या जाता है Company को delete कैसे क्या जाता है बनाके और Company में alter कैसे क्या जाता है ULTERATION तो आज की इस वीडियो में आप चार चीजे सीखेंगे पहले तो आप यह जानने जाए कि Tally क्या है Tally एक accounting software है जिसके माध्यम से हम लेन देन का हिसाब record अपने Tally software में रखते हैं पहला तो यह हो गया और दूसरी आपको बताएंगी Tally screen पे कैसे create किया जाता है यदि आप install educational mode के हैं तो इस पर भी आप सीख सकते हैं तो आपको चलिए screen पे ले जाता हूं Friends जैसे कि आप देख रहे हैं मैं अपने Tally के location पे आ गया हूँ और Tally पे आप double click करियेगा Tally पे double click करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह का company info देखने को मिलेगा जब आप first time Tally open करियेगा तो आपको इस तरह को देखने को मिलेगा आपको company create करना है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सबसे नीचे सबसे नीचे देख रहे हैं create company इस पे आपको click करना है इस पे click करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह को interface देखने को मिलेगा यहां पे कह रहा है company name यहां पे आपना जिस company नाम डालने थे हैं वो नाम डालने के बाद यहां पे आपको primary and mailing names by default आ जाएगा तो आपको इसमें कुछ ने करना और यहां पे address भरना है आपको address भरना है जो आपका address है वो भर दीजिए और address भरने के बाद यहां पे आपको अपना country सेलेक्ट करना है कौन सी country से आप बिलॉंग करते हैं country सेलेक्ट करने के बाद यहां पे आपको state सेलेक्ट करना है state सेलेक्ट करने के बाद यहां पे आपको पहले pin code देना है पिन कोट देने के बाद यहां पर आपको कह रहा है कॉन्टेक्ट डिटेल है आप अपना मॉइल नमर दे दीजिए जो है और यहां पर नीचे आ जाई है और इमेल है इस पर फैक्स नमर है तो फैक्स चल दे रहा है इमेल देना है और वेव साइट इसके बाद यहां पर आपक पासवर्ट भी लगा सकते हैं इसके बाद इंटर करना है इंटर करने के बाद यहां पे आपको बैक आना है और यहां पे इंटर यूज सेक्रेटी कंट्रोल यहां से भी आप पासवर्ट लगा सकते हैं आपको इंटर करना है इंटर करने के बाद यहां पे आपको सेव कर देन यहां पर आपको basic currency information परना है तो आप पर लिए नहीं तो इसे control ए से save कर दीजिए या y press कर दीजिए तो आपको जब आप first time company open करेंगा तो आपको यहां पर gateway of tally का option दीखेगा और यहां पर इसमें बहुत सारा option है तो आपको कि जिसजिटव स्टेप में बुचना जाना जाना है वह आप जा सकते हैं और इसका आपको क्या करना है बंद करना है यहां इसे आपको Alt F1 करना है, Alt F1 करियागा तो आपका company बंद हो जाएगा और यहां पे आपको इस तरह को देखने को मिलेगा, तो यहां पे आपको select कीजिए, और select करने के बाद यहां पे जिस नाम से company open कियते हैं, और नाम डाले के बाद यहां पे आप देख रहे हैं, कि open हो चुक प्रेंडट्स जैसे कि देख रहे हैं, Alt F3 करने के बाद यहां पे आपको सबसे नीचे,ăngाía created, 09 did EIF और यहां पे प्राइज करना है कीजिए यह प्रेस करने के बाद यहां पे आपको इंटर करना है और इंटर करने के बाद यहां पे जो आपको गलती है वो डिलीट कर सकते हैं और इसे डिलीट करना है तो अल्ट डी से डिलीट भी कर सकते हैं के अधी कर दिंग है उड्डि करने यहांपर इृपकर आपको डिलीट करने को हुआई हमाइट यूइक र्दीच पटाटीजिए इसी तरह से कमपनी चाहिए बंद कर सकते हैं और कंपनी को डिलीट कर सकते हैं अrif sulph Ven hun